So hello and welcome back guys, स्वागत करता हूं मैं आपका एक अनदर वीडियो में। तो आज का हमारा वीडियो बहुत ही स्पेशल होने वाला है और साथ साथ मैं बता दूं मैं जा रहा हूं एक न्यू ब्रांड सीरीज लॉन्च करने। आई I mean mean, हम लोग इसमें क्या करेंगे कि वन टू वन हंड्रेड के जितने भी टीम आते हैं हमारे सीरीज में हम सभी को ब्रीड कराएंगे और पूरा फुल प्रोग्रेस आपको वीडियो पे अपलोड करके देंगे। और ये हमारा सीरीज शुरू हो रहा है आज से। तो यहाँ पे जैसा कि आपको दिख रहा होगा हमारे पास दो दो पैरासर्स हैं। अब मैं इन दोनों को ब्रीड कराऊंगा आपके सामने और हमारा जो पूरा प्रोसेस है आप लोग खुद देखेंगे। तो देखिए यहाँ पे चलो शुरू करते हैं। ये हमारा एपिसोड नंबर वन होने वाला है। मैंने इसको फ़िलहाल में ही टीम किया है और इस समय मैं खेल रहा हूँ हैक वर्जन। तो आप लोग समझ सकते होंगे कि यहाँ पे थोड़ा बहुत ग्लिचेज वगैरह दिखा रहा होगा आपको। तो आप लोग मेक श्योर करें कि देखते रहें, आई मीन देखते रहें या फिर नहीं रहें, कोई दिक्कत नहीं करता। तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को। और ये हमारा फीमेल वन है तो हम इसे कार्निवर दे देते हैं ताकि एक हमारा जल्दी से हैच हो जाए। तो यहाँ पे कार्निवर नहीं लगेगा हमें, आई थिंक ये लगेगा, तो कोई दिक्कत नहीं। यहाँ पे हमने इसे दे दिया और क्या करना है अब, जाहिर सी बात है हमें यहाँ पे वॉकिंग मोड एक्टिवेट कर देना है। और ये हमारा प्रोसेस आपको दिख रहा होगा इस स्टार्ट हो चुका है और हमें वेट करना है ये सौ परसेंट कंप्लीट हो जाए। जैसे ही सौ परसेंट कंप्लीट होगा हमारा एक जो है आ जाएगा। फिर उसके बाद हम लोग जो है हैचिंग का प्रोसेस स्टार्ट करेंगे। तो जब हमने इसको दे दिया, क्या नाम है इसका, कार्निवर वगैरह कुछ ऐसा आई थिंक नाम है। जब हम लोग इसको इसकी इन्वेंट्री में दे देते हैं तो हमें हैचिंग कराने के लिए सोलो में कोई भी आ, फ्रिज वगैरह की नहीं ज़रूरत पड़ती। उसको क्या ही बोलते हैं, रेफ्रिजरेटर आई थिंक फ्रिज वगैरह कुछ बोलते हैं उसको, जो भी बोलते हो। तो यहाँ पे फ़िलहाल के लिए जैसा कि आपको दिख रहा होगा हमारा जो प्रोसेस है काफ़ी फास्ट तरीके से हो रहा है और ये जल्दी कंप्लीट हो जाएगा। और यहाँ पे देखिए ये सौ परसेंट कंप्लीट हो चुका है और मैं इसको वॉकिंग मोड से हटा देता हूँ ताकि ये इधर उधर न जाए। और मैंने वॉकिंग मोड से हटा दिया और एक का कंडीशन देख लेते हैं। तो गाइज यहाँ पे आपको दिख रहा होगा हमारा एक जो है तीस चालीस सेकेंड में हैच हो जाएगा। तो इसको मैं एक अच्छी जगह पे रख देता हूँ इस तरह से। और ऑलराइट गाइस यहाँ पे हमारा टाइम हो चुका है। अब हमें थोड़ा सा तीस सेकेंड तक वेट करना है, तो चलिए वेट कर लेते हैं। तो ऑलराइट गाइस यहाँ पे आपको दिख रहा होगा हमारा टाइम जो है हो चुका है ऑलमोस्ट। और ये देखिए हमारा एक जो है हैच हो चुका है। और इसका लेवल देखिए जो बेबीज आया है 461 लेवल का आया हुआ है। और यहाँ पे मैं इसे कर लेता हूँ क्लेम। और यहाँ पे मैंने इसे कर लिया है क्लेम। और अब बारी ये है हमें इसको फूड वगैरह देने की। तो यहाँ पे मैं फूड वगैरह दे देता हूँ इसको। और साथ ही साथ अब हम लोग इसको इम्प्रिंट भी कराएंगे। तो यहाँ पे जितनी चीज़ें हैं मैं जल्द से जल्द इसको दे दूंगा। अगर ये सब नहीं भी देंगे तो कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पे फ़िलहाल के लिए हम लोग इसे इम्प्रिंट कराते हैं। तो देखते हैं इम्प्रिंट कराने के लिए हमें केबल्स वगैरह की ज़रूरत पड़ने वाली है। तो यहाँ पे मैं अपना स्टेशन प्लेस कर लेता हूँ ताकि हम लोग केबल्स वगैरह ले सकें ईजिली। यहाँ पे देखिए चीफ स्टेशन हुआ है हमारे पास। और यहाँ पे हमें कौन सा केबल चाहिए, हमें पेट्राडॉन केबल चाहिए। यहाँ पे दिख रहा होगा आपको। तो यहाँ से हम लोग पेट्राडॉन केबल्स ले लेते हैं पहले तो।
यहाँ पे थोड़ा सा दिक्कत होगी हमें फाइंड करने में, आई I mean mean, आस ही पास होना चाहिए वैसे तो, हम लोग बिल्कुल क्लोज थे। और ये रहा हमारा पेट्राडॉन कीबल्स। और ऑलराइट गाइस, यहाँ पे मैंने पेट्राडॉन कीबल्स ले लिया है और अब इसको थोड़ा सा फीड कर देते हैं और फिर उसके बाद जल्दी जल्दी इसका प्रोग्रेस जो है हम लोग रेडी करते हैं। देखिए एक बार में 45% गया है और अब जो है हमें कार्बोनियम कीबल्स मांग रहा, तो एक बार इसे और फीड करते हैं। आई I mean mean, जो ये कैंडी हमारी है, कैंडी इनको तुरंत ऑन the spot imprint करने में मदद करती है, तो कैंडी का काफ़ी ज़्यादा रोल होता है इसमें। और यहाँ पे मैंने इसे और एक कीबल ले लिया, यहाँ पे आपको दिख रहा होगा। तो चलिए इसको भी कीबल्स दे देते हैं ताकि जल्दी से और इम्प्रिंट हो सके हमारा। ऑलराइट, तो यहाँ पे मैंने इम्प्रिंट करा दिया है और अब बारी इसे वॉक कराने के लिए तो मैं क्या करता हूँ, सारी चीज़ें ले लेता हूँ यहाँ से। और ये आप लोग दिख रहे होंगे कि कितना ज़्यादा फास्ट तरीके से ये कंज्यूम कर रहा हमारा जो है रॉक रोड फ़िलहाल तो। तो मैं क्या करता हूँ, इसे पहले वॉक करा देता हूँ। ऑलराइट, तो यहाँ भी इसे वॉक करा देते हैं पहले थोड़ा सा, ताकि ये इम्प्रिंट हो सके जल्दी से। इसकी वॉकिंग थोड़ी सी स्लो है बट कोई दिक्कत नहीं, हम लोग इसे वॉक करा सकते हैं ईजिली। अगर हम लोग इसे क्लोज रेंज में डाल दें तो और जल्दी जल्दी ये वॉक करेगा। एक मिनट में क्लोज रेंज में डाल देता हूँ, ये लेकिन लोवेस्ट में डाल दिया मैंने और अब ये हमें बिल्कुल फॉलो करेगा। ये देखिए आपको दिख रहा होगा किस तरीके से ये फॉलो कर रहा हमें। इसे सौ परसेंट हम लोग जल्दी इम्प्रिंट करा लेंगे। और राइट गाइस, यहाँ पे हमारा सौ परसेंट इम्प्रिंट हो चुका है और हम लोग अब इसे विश लिस्ट दे देते हैं स्टॉप होने के लिए। और अब बारी है हमें इसके इन्वेंट्री में बहुत सारे फूड देने की, तो यहाँ पे फूड की कमी हो सकती है, तो यहाँ पे मेक श्योर करें कि आप लोग फूड इसको देते रहें टाइम टू टाइम। तो यहाँ पे मैंने इसे दे दिया है और अब क्या करना है कि अभी हम लोग चाहें तो इसे टॉय वगैरह भी दे सकते हैं, बट नहीं भी देंगे तो भी कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि अब जो है हम लोग इसको करने वाले हैं बहुत ही फास्ट तरीके से, आई I mean mean, बहुत ही फास्ट तरीके से इसको करने वाले हैं ग्रो अप। तो फिलहाल के लिए मैं इसको इधर बुला लेता हूँ ताकि हमें क्लियर दिख सके। और यहाँ पे मैं अपना स्टेशन उठा लेता हूँ, अब इसकी ज़रूरत नहीं पड़ेगी हमें। तो ऑलराइट गाइस, यहाँ पे हो चुका है हमारा और मैं इसको अभी स्टॉप कर देता हूँ। और अब हम लोग इसको फास्ट तरीके से करना शुरू करते हैं, I mean grow up करना शुरू करते हैं। ऑलराइट गाइस, यहाँ पे हमारा फास्ट तरीके से ग्रो अप जो है स्टार्ट हो चुका है। देखते हैं हमें कितना टाइम लगता है इसको पूरा फुल मैच्योर होने के लिए या फिर मैच्योर कराने के लिए। फिलहाल तो इसका जो प्रोसेस है काफ़ी ज़्यादा स्लो है, आपको दिख ही रहा होगा यहाँ पे। ये देखिए काफ़ी ज़्यादा स्लो चल रहा है इसका प्रोसेस। तो देखते हैं हमें कितना टाइम लगता है इसको फुल्ली मैच्योर कराने के लिए। और साथ साथ हमें फूड की भी थोड़ी ज़रूरत पड़ सकती है।
वैसे अगर हम लोग इसको टू टाइम्स बियर्स दे दें तो शायद ये और फास्ट तरीके से हो जाएगा, बट इसको हम लोग क्या ही दें क्योंकि हमें तो ये पीवीपी वगैरह में मिलेगा नहीं, या फिर नॉर्मल खेलेंगे तो उसमें हमें मिलेगा नहीं ये। तो मैं इसको आप लोगों को शो कराने के लिए बिल्कुल सौ परसेंट इम्प्रिंट कराऊंगा, अरे सॉरी सौ परसेंट मेच्योर कराऊंगा। बट यहाँ पे इसकी स्पीड अभी भी बहुत ज़्यादा स्लो है, आपको दिख रहा होगा। मुझे नहीं पता अब ये कितना ज़्यादा टाइम लेने वाला है पूरा सौ परसेंट मेच्योर होने के लिए, बट जितना भी टाइम लेगा हम लोग वेट करेंगे। तो यहाँ पे हमारा टॉय है जो कि मेच्योर स्पीड जो है दो परसेंट बढ़ा देता है टू टाइम्स। तो I think मुझे ये टॉय दे देना चाहिए इसको, ताकि हमारा जो स्पीड है थोड़ा सा और बढ़ सके। तो ऑलराइट गाइस, यहाँ पे मैंने इसे टॉय भी दे दिया है और अब आपको दिख रहा होगा इसका मेच्योर काफ़ी ज़्यादा फास्ट तरीके से हो रहा है। यहाँ पे देखिए मैंने इसे टॉय दे दिया है एक यहाँ पे, और साथ साथ थोड़ा सा और रॉक रोड दे दिया है ताकि इस टाइम टू टाइम ये हंग्री ना हो हमारा और फास्ट तरीके से मेच्योर हो सके। तो यहाँ पे मुझे लगता है मेच्योर की स्पीड थोड़ी सी बढ़ गई है, क्योंकि पहले जो है काफ़ी स्लो चल रहा था, अब थोड़ा सा स्पीड अप हो गया। ये देखिए वो काफ़ी तेज़ी से हो रहा है, I mean. तो यहाँ पे थोड़ा सा फ़ायदे हैं इसको, I mean toy वगैरह देने को parasaure को। तो यहाँ पे I think मुझे लगता है कि दो से तीन मिनट लगेगा टोटल अगर बात करें तो इसको पूरा मैच्योर होने के लिए, I mean पर सेकेंड के हिसाब से चल रहा है ये। तो यहाँ पे जो वीडियो हमारी काफ़ी ज़्यादा फास्ट है, I mean four times से I think four time five times fast है ये हमारी। तो हमें अब बस वेट करना है ताकि हम लोग इसे जल्दी से जल्दी जो है मेच्योर होते हुए देख सकें। और यहाँ पे हमारा जो है मेच्योर जो अभी भी चल रहा है प्रोसेस पूरा, और जल्दी हमारा सौ परसेंट भी होने ही वाला होगा, कुछ ही सेकंड्स की बात है। I mean अभी भी देखिए ये ऊपर टाइमिंग दिखा रहा है हमारा, कितने फास्ट तरीके से गुजर रहा है हमारा टाइमिंग। तो I think मुझे लगता है कि ये ट्वेंटी वन मिनट जाते जाते ये पूरा मेच्योर हो जाएगा हमारा। तो यहाँ पे स्पीड भी तो ठीक ही ठाक जा रही है, अब देखना पड़ेगा। मुझे नहीं लगता कि बीस मिनट में हो पाएगा, देखते हैं जो भी होगा देखा जाएगा हमारा। फिर भी मुझे लगता है कि अभी ये बहुत ही ज़्यादा हंगरी हो रहा है। ये देखिए काफ़ी ज़्यादा मैंने एटलीस्ट चालीस वगैरह डाला था, ये काफ़ी ज़्यादा खा जा रहा। I think मुझे कुडल बियर भी दे देना चाहिए इसे, ताकि ये काफ़ी अच्छे तरीके से इम्प्रिंट हो सके। ऑलराइट, तो यहाँ पे दे दिया। I hope ये कम से कम हंगरी हो, क्योंकि ज़्यादा खाएगा तो फिर भाई कितना लाऊंगा मैं रॉक रोट ला के। तो कोई दिक्कत नहीं, यहाँ पे देखते हैं कितना टाइम लेता है अभी। और अभी तो हमारा प्रोसेस चल ही रहा है और यहाँ पे अभी भी अठारह मिनट बचे हैं हमें। और जो ये हमारा प्रोसेस है स्लोली स्लोली चल रहा है, I think पर सेकंड के हिसाब से चल रहा है अभी तो फ़िलहाल मुझे ऐसा फील आ रहा।
बट कोई बात नहीं, हम देखते हैं इसको कितना ज़्यादा टाइम लग सकता है इसको पूरा इम्प्रिंट कराने में, सॉरी मैच्योर कराने में। और यहाँ पे आपको दिख रहा होगा इसे थोड़ा बहुत मैच्योर हो चुका है, I mean thirty five percent. और इसने काफ़ी ज़्यादा रॉक रोड खा भी लिए हमारे, देखिए रॉक रोड खा रहा हमारा। और हमारे पास अभी भी काफ़ी ज़्यादा टाइम है, तो I hope ये अच्छे से मैच्योर हो जाएगा। तो यहाँ पे मैं आप लोगों को पूरा प्रोसेस दिखाऊंगा और हर एक वीडियो में ऐसा आपको प्रोसेस दिखाऊंगा। I mean one to one hundred की जितनी सीरीज आएगी, अब सिर्फ और सिर्फ अभी फ़िलहाल के लिए ब्रीडिंग की सीरीज चलेगी, और हो सकता है कभी कभी पी वी पी भी वाली भी वीडियो आ जाए आपके लिए, बट फ़िलहाल के लिए सिर्फ और सिर्फ ब्रीडिंग की सीरीज चलेगी जब तक ये सीरीज पूरी कंप्लीट नहीं हो जाती तब तक। तो यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा टाइम बीत चुके हैं, आपको दिख रहा होगा ऊपर टाइमिंग दिखा रहा है चौदह मिनट। हमने करीब करीब बीस पच्चीस मिनट पे एक्टिवेट किया था, I mean चालू किया था इसे। और ये देखिए अभी फ़िलहाल के लिए ये दिख रहा होगा आपको चौवालीस परसेंट हो चुका है और अभी भी धीरे धीरे ये बढ़ रहा है हमारा। तो इसको ऐसे ही बढ़ने देते हैं हम लोग। तो ऑलराइट गाइस, यहाँ पे हमारे अभी भी दस मिनट बचे हुए हैं, देखते हैं अभी दस मिनट में I think तो दस मिनट में हो तो नहीं पाएगा, क्योंकि एक बार I mean पचास परसेंट मैच्योर होने के लिए इसे करीब करीब पंद्रह से बीस मिनट लग गए थे। तो I think अभी भी ये टाइम लेने वाला है अभी भी। और यहाँ पे हमारे पास काफ़ी ज़्यादा टाइम लग रहे हैं इसको प्रिंट कराने के लिए वगैरह वगैरह। और यहाँ पे फूड लेवल ठीक है, इसका भी फूड लेवल धीरे धीरे ड्रॉप हो रहा है। I think मुझे और फीड करने की ज़रूरत पड़ सकती है, बट फ़िलहाल के लिए कोई दिक्कत नहीं है क्योंकि इसका लेवल हाई है, इसलिए जैसे ज़्यादा फूड की ज़रूरत पड़ रही है। थोड़ा सा लेवल लो रहता तो शायद काम हो जाता हमारा, बट कोई बात नहीं, जितना भी लेवल है क्या ही फ़र्क पड़ता है। और यहाँ पे हमारा अभी तक तीन मिनट निकल चुका है और टोटल अभी तक बीस पच्चीस मिनट तक हमने वेट कर लिया इसे इम्प्रिंट कराने के लिए। अगर एक, एक तरह से मैं बता रहा हूँ, अगर आप लोग नॉर्मल खेलेंगे तो एटलीस्ट आपको एक घंटे के आसपास लग जाएंगे इसको सौ परसेंट मेच्योर कराने के लिए। जैसा कि आपने देखा ही होगा टाइम जो मैंने लगाया था यहाँ पे, आई I mean mean, ये जो ऊपर टाइमिंग दिखा रहा है ट्राई एक इन इतने मिनट में सिक्स वगैरह वगैरह, तो ये जो टाइम दिखा रहा है आपको वही सेम सब कुछ है। आ, ये पूरा रियल टाइम दिखाएगा आपको। तो एक तरह से आप लोग इस तरह से अनुमान लगा सकते हैं। तो यहाँ पे नाइट हो चुकी है हमारी और अब हमें थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा ताकि डे हो जाए जल्दी से। तो यहाँ पे मैं चाहूँ तो गॉड कंसोल भी यूज़ कर सकता हूँ। तो फ़िलहाल के लिए अगर आप लोग गॉड कंसोल यूज़ करना चाहें तो वो भी कर सकते हैं। और यहाँ पे मैंने टाइम को थोड़ा फास्ट किया है गॉड कंसोल से, I mean four hundred times fast किया है, तब जाके ये ऐसा दिख रहा है हमारा। अदरवाइज़ हमें बहुत ज़्यादा टाइम लगता है इसे मेच्योर कराने के लिए। तो ऑलराइट गाइस, यहाँ पे मैंने इसे डे कर दिया है। तो गॉड कंसोल के थोड़े बहुत फ़ायदे होते हैं, अगर आप लोग खेलना चाहते हैं तो खेल सकते हैं गॉड कंसोल से भी।
तो मुझे पता नहीं अभी ये कितना ज़्यादा टाइम लेने वाला है, जो भी लेने वाला है देखा जाएगा। I think करीब करीब अगर रियल वर्ल्ड की बात करें तो पाँच मिनट हो चुके होंगे, पाँच मिनट से ज़्यादा ही हो चुके होंगे रियल वर्ल्ड में। और अभी अगर गेम इन द गेम की बात करें तो करीब करीब ये तीस मिनट से ऊपर हो चुके हैं। अगर हमारे पास गॉड कंसोल नहीं रहता तो शायद थोड़ी सी दिक्कत होती है हमें ये सब पूरा करने के लिए, बट अब वही हमारे पास गॉड कंसोल इसलिए हमें कोई दिक्कत नहीं हो रही है। तो यहाँ से इसे थोड़ा सा फॉलो कराते हैं ताकि ये दिख सके हमें पूरा, और इसको अब स्टॉप कराते हैं। आपको दिखेगा आपको ये पूरा कि कितना बड़ा हो चुका है। ये देखिए अभी ये इतना बड़ा हो चुका है हमारा, और ये बहुत जल्दी पूरा फुल बड़ा हो जाएगा। तो यहाँ पे अभी हमारा सेवेंटी सेवन परसेंट हो चुका है, आपको दिख रहा होगा। और काफ़ी फास्ट तरीके से हम लोग इसे लेवल अप करने की कोशिश कर रहे हैं, और हमें ध्यान रखना है कि इसका फूड लेवल ना ड्रॉप हो जाए। तो अभी तो फ़िलहाल के लिए फूड लेवल ठीक ही ठाक दिख रहा है हमारा। और ये हमारा एट्टी परसेंट हो चुका है और बीस परसेंट और है। तो यहाँ पे काफ़ी फास्ट तरीके से लेवल अप हो रहा है गॉड कंसोल की सहायता से, अदरवाइज़ थोड़ी सी दिक्कत हो सकती थी हमारे लिए। आई I mean <laughs> इतना ज़्यादा वेट करना पड़ता तो फिर काफ़ी ज़्यादा मुश्किल होता हमारे लिए। तो यहाँ पे हमारा प्रोसेस है काफ़ी ज़्यादा स्मूथली चल रहा है, तो ऐसे ही चलता रहेगा हमारा। और ये बहुत जल्दी अब फुल मेच्योर हो जाएगा। I think twenty, twenty, twenty seconds और लगेंगे। आई I mean एक तरह से मान लीजिए दस सेकेंड्स में अगर रियल वर्ल्ड की बात करें तो दस सेकेंड्स में ये एक परसेंट जा रहा, तो इस हिसाब से ये जा रहा, तो आप लोग उम्मीद कर सकते हैं कि एक मिनट में ये करीब करीब छः परसेंट जाएगा। और यहाँ पे बात कर लें इसके स्टेटस वगैरह की, आई I mean mean, जो इसकी हेल्थ वगैरह है देखिए काफ़ी ज़्यादा अच्छी है। फोर के के आसपास इसकी एच पी है, स्टेमिना भी वन के के प्लस ही है, I mean one point five K के प्लस है, और ऑक्सीजन लेवल भी वन के है। और फूड बात करें तो फूड भी काफ़ी अच्छा है, और साथ ही साथ वेट वगैरह भी ठीक ठाक है। यहाँ पे इसकी मैली डैमेज देखिए काफ़ी ज़्यादा अच्छा मैली डैमेज इसका, आई I mean mean, मानना पड़ेगा seven hundred forty four damage है इसका, और साथ साथ मूवमेंट वन हंड्रेड एट्टी सेवन, और टॉर्पर देखिए इसका कितना है, फाइव थाउजेंड टॉर्पर हो गया इसका। और ये हमारा देखिए सात परसेंट बचा हुआ है फुल्ली मेच्योर होने के लिए, और ये फुल्ली मेच्योर हो जाएगा हमारा सात परसेंट, अब छः परसेंट हो गया हमारा। और यहाँ पे हमारा तो ऑलरेडी इम्प्रिंट हो चुका है, शायद इम्प्रिंट होने की वजह से ही ये ऐसा दिखा रहा था, आई I mean mean, इसकी एचपी वगैरह। तो अभी चल के हम लोग थोड़ा सा इसके साथ वो करते हैं, आई मीन कंपेयर करते हैं, देखते हैं कौन सा ज़्यादा अच्छा निकला हुआ है, ये ब्रीड ज़्यादा अच्छा है या फिर सब जब जो जो डायने हमने रखा हुआ है इसे ब्रीड कराया हुआ वो ज़्यादा अच्छा है। तो हम लोग अभी देखेंगे, फिलहाल के लिए इसे वन हंड्रेड परसेंट इम्प्रिंट हो जाने देते हैं। और गाइस फाइनली जो है हमारा फुल्ली मेच्योर हो चुका है, आपको दिख रहा होगा।
तो अब चलिए देख लेते हैं इसके स्टेटस वगैरह मिला के देख लेते हैं। तो इसके हमने ऑलरेडी देख लिए हैं, यहाँ पे देख सकते हैं आप लोग। और अब बारी हमें चल के इसके देखने की, या फिर इसके या फिर उसके। तो इन दोनों में से देख लेते हैं किसके काफ़ी अच्छे हैं स्टेटस। तो यहाँ पे मूवमेंट बहुत ज़्यादा इसकी और मैली डैमेज थोड़ा सा कम है उससे, और टॉर्पर भी उससे कम है, और साथ साथ वेट थोड़ा सा ज़्यादा है उससे, और एचपी थोड़ी सी ज़्यादा है उस वाले की जिसने हमें ब्रीड कराया है, आई मीन जिसको हमने ब्रीड कराया है। और फूड लेवल भी उसका ज़्यादा है, और साथ ही साथ स्टेमिना भी उसका ज़्यादा है, और उसके अलावा ऑक्सीजन लेवल भी उसका ज़्यादा है हमारा। तो यहाँ पे आई थिंक सबसे ज़्यादा फ़ायदे हैं ब्रीडिंग के, आई मीन जितना ज़्यादा ब्रीड कराएंगे उतना ज़्यादा फ़ायदे होंगे आपके। और यहाँ पे सेम चीज़ अप्लाई होती है इन सभी के लिए भी। आई थिंक इसका थोड़ा सा ज़्यादा लो है, बस मूवमेंट इनका बहुत ज़्यादा है। आई मीन उसका 187 के आसपास था, और मैली डैमेज भी उसका ज़्यादा था, इसका मैली डैमेज कम है, और इसका वेट भी ठीक ही ठाक है, उससे थोड़ा सा ज़्यादा है वेट वगैरह। बट यहाँ पे बात कर लें ऑक्सीजन लेवल की, उससे ज़्यादा है, हेल्थ तो उसकी सबसे ज़्यादा है आई थिंक, और फूड लेवल भी उसी की ज़्यादा है हमारा। तो आई थिंक सब मिला जुला के हमारा कुछ फ़ायदे हैं इसके, आई मीन थोड़ी सी डैमेज और साथ साथ हेल्थ वगैरह इसका अप हुआ है हमारा। 339 के इसका हेल्थ है, सॉरी 39 के कह रहा, 3900, और इसका देखिए 3600 हेल्थ है। I think this one is best. तो आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई हो। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ साथ वीडियो को लाइक कर दीजिए और बेल आइकन दबाना न भूलें, ताकि आने वाली नेक्स्ट ब्रीडिंग की वीडियो आप बिल्कुल मिस न कर दें। और ये हमारी सीरीज कंटिन्यूअस अब चलती रहेगी जब तक हम लोग पूरी सीरीज न कर दें कंप्लीट।